तो हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में हम देखने वाले M C A T ten bash की जो मैच है S H versus C S के बीच की तीन ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स, जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग ज़रूर जीत सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको हाईलाइट करके दिखा रहा हूँ। यहाँ पे ये, ये वो मैच है जिस पर हमें क्लिक कर लेनी है और अगर आपने यहाँ पे अब तक टीम नहीं बनाई तो आपको क्रिएटर टीम पर क्लिक करना है। लेकिन मैं ऑलरेडी यहाँ पे टेन टीम से बना के रख चुका हूँ, जिसे मैं एक एक करके आपको एडिट करके दिखाऊंगा किस किस को आपको लेना, किसको नहीं लेना और आखिर में किसको कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हैं वो भी मैं आपको दिखा दूंगा। तो टीम को एडिट करने से पहले, my team पर क्लिक करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले, ताकि इसी तरह के अच्छे अच्छे वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों my team पर क्लिक कर लेते हैं और पहली टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, मेरे पास कीपिंग में अभी फ़िलहाल एक ही ऑप्शन है और यहाँ पे ज़्यादा अच्छा अच्छे खासे ऑप्शन भी नहीं है दोस्तों। तो मैं हर टीम में अलग-अलग कीपर को यहाँ पे लेने वाला हूँ। तो यहाँ पे मैंने पहली टीम में एच हजमल हजला हजलान को इस टीम में शामिल किया है, किसी और कीपर के साथ नहीं जाने वाला हूँ। बैटिंग की अगर बात करें तो बैटिंग में ए फैज़ को लिया है, डी मॉर्गन मॉर्गन को लिया है और जेड जुली के फिली को इस टीम में शामिल कर लिया है। तीनों की तीनों अच्छे बैट्समैन है दोस्तों। इनकी काफ़ी मैचेस इन की यहाँ पे शायद बारिश की वजह से या फिर किसी और वजह से शायद धुल गई है, तो इस वजह से यहाँ पे सभी प्लेयरों के दो तीन मैचेस में जीरो जीरो पॉइंट दिख रहे हैं। तो यहाँ पे अगर ऑलराउंडर पर चलते हैं तो ऑलराउंडर में अगर हमने यहाँ पे चार जो बेस्ट ऑलराउंडर्स है इन चारों को इस टीम में शामिल कर लिया है ताकि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग ज़रूर जीत सकते हैं। तो एस इजाज को लिया है, एफ शाम को लिया है, एन रहमान को लिया है और एल नूर हकीम को लिया है। इस तरह से चारों की चारों जैसे कि आप देख पा रहे हैं अच्छा खासा परफॉर्मेंस किया है चारों ने इस टीम में अब तक, चारों ज़बरदस्त परफॉर्मेंस कर रहे हैं बैटिंग और बॉलिंग दोनों के साथ। इसके बाद गेंदबाजी की अगर बात करें तो ए रहमान को लिया है, ए खान को लिया है और यहाँ पे एम जरबानी को लिया। तो इस तरह से तीनों भी अच्छी खासी गेंदबाजी कर रहे हैं और इनको विकेटें भी मिली है दोस्तों। तो ज़रूर आप इनके साथ जा सकते हैं, इन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। तो इस तरह से पहली टीम हमारी बन चुकी है और अच्छी खासी टीम बन चुकी है। कंटिन्यू पर क्लिक कर लेंगे और सबसे इंपॉर्टेंट हिस्सा रहता है कैप्टन और वाइस कैप्टन का, तो इसके लिए हमें कंटिन्यू पर क्लिक करना है। और देख सकते हैं यहाँ पे मैंने पहली टीम में ऑफकोर्स मैं कोई रिस्क नहीं लेता, तो पहली टीम में मैंने ज़बरदस्त कैप्टन और वाइस कैप्टन सिलेक्ट कर लिए हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं कैप्टन बनाया एफ शाम को और एन रहमान को वाइस कैप्टन बनाया। दोनों के दोनों अच्छे खेल रहे हैं और अच्छे खासे फॉर्म में, तो ज़रूर आप इनके साथ जा सकते हैं, इन पर भरोसा कर सकते हैं। इसके बाद अगर बात करते हैं टीम प्रीव्यू कर लेते हैं, तो जैसे कि देख पा रहे हैं यहाँ पर मेरे पास ए हजलान को मैंने इस टीम में शामिल किया है एज अ कीपर, उसके अलावा कोई कीपर नहीं लिया है। उसके बाद ए फैज को लिया है, डी मॉर्गन को लिया है, जेड जू जुली कैफ को कैफले को इस टीम में शामिल कर लिया है। उसके बाद अगर बैट्समैन बैट्समैन के बाद अगर बात करते हैं ऑलराउंडर की, तो यहाँ पे मेरे पास सबसे ज़्यादा चार ऑलराउंडर है। एन रहमान को लिया, एफ शाम को लिया, एल नूर हकीम को लिया है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, और चौथे जो है एस अजीज़ को लिया है। चारों के चारों अब तक अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर चुके हैं दोस्तों, और अच्छी खासी बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर सकते हैं, तो ज़रूर आप इन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं, इन चारों को अपनी टीम में शामिल ज़रूर कर सकते हैं। इसके बाद अगर बात करते हैं तो गेंदबाजी के, तो एम जरबानी को लिया है, ए रहमान को लिया है और ए खान को लिया है। तो ये तीनों भी काफ़ी अच्छी गेंदबाजी कर चुके हैं दोस्तों, और अच्छी खासी विकेट इनको भी मिलती है, तो ज़रूर आप इन पर भी भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। अभी फ़िलहाल ये टीम बन चुकी है दोस्तों। कैप्टन और वाइस कैप्टन की अगर बात करें तो जैसे कि आप देख सकते हैं, मैंने इस टीम का कैप्टन और वाइस कैप्टन एफ शाम को बनाया और एन रहमान को वाइस कैप्टन बनाया। दोनों के दोनों काफ़ी अच्छे ऑलराउंडर है और अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर रहे हैं और अच्छे खासे फॉर्म में लग रहे हैं, तो इनके फॉर्म का फ़ायदा उठाना हमें उठाना चाहिए और इनको कैप्टन और वाइस कैप्टन हम बना रहे हैं ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट मिले, क्योंकि ये ऑलराउंडर है दोस्तों, बैटिंग और बॉलिंग दोनों में अच्छे खासे पॉइंट हमें दे सकते हैं, तो इसीलिए मैंने इनको कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया। तो आप इसी तरह से कर सकते हैं, अगर आपको नहीं करना तो ज़रूर आप चेंज भी कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है ये ज़्यादा बेस्ट रहेंगे, तो ज़रूर आप इनके साथ जाइए, इन पर भरोसा कीजिए, दाव लगाइए। इसके बाद अगर ये टीम मैं आपको ग्रैंड लीग के लिए ज़रूर सजेस्ट करूँगा, अगर आप चाहे तो इसे स्मॉल लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा। स्मॉल लीग के लिए थोड़ा कम ही यूज़ कीजिएगा, क्योंकि ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा बेटर टीम रहेगी। ग्रैंड लीग आप जीत सकते हैं या फिर अच्छी खासी खासी अर्निंग आप ज़रूर इस टीम से कर सकते हैं, तो ज़रूर इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए भी ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, इस टीम को क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। जैसे कि जैसे कि मैंने देख सकते हैं आप कीपिंग में चेंज कर लिया है। इस टीम में मैंने ए हफीज़ को लिया है, बाकी किसी और कीपर को अभी फ़िलहाल मैं इस टीम में शामिल नहीं कर रहा हूँ। इसके बाद अगर बैटिंग पर चलते तो फिर फिर से मेरे पास तीन बैट्समैन है। ए फैज़ को लिया है, यहाँ पे मैंने चेंज कर लिया है, जेड जुल्फी जुल्की फेल को इस टीम में शामिल कर लिया और तीसरे जो है यहाँ पे चेंज किया है वो है एन ज़मीन को इस टीम में शामिल किया है। पिछले टीम में हम इनको नहीं लिया था, इस टीम में हम ज़रूर इनको शामिल करेंगे, इन पर भरोसा कर सकेंगे। ऑलराउंडर की बात करें तो फिर से चार ऑलराउंडर, लेकिन मैंने यहाँ पे एक चेंज कर लिया है। एस अजीज़ को लिया, एफ शाम को लिया, एन रहमान को तो लिया ही है, लेकिन चौथे जो ऑलराउंडर है ये भी काफ़ी बढ़िया है, एम सियादत को मैंने इस टीम में शामिल कर किया है। पिछले टीम में हम इनको शामिल नहीं कर पाए थे, लेकिन अगर आप देखेंगे कि इन्होंने काफ़ी कम पॉइंट दिए तो लेकिन ये पिछले ही मैच में शुरुआत हुई इनकी खेलने की, तो पिछले ही मैच में मेरे ख्याल से इन्होंने इतने पॉइंट दिए, तो ज़रूर आप इन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं।
माफ़ कीजिएगा दोस्तों, पिछले मैच में नहीं उन्होंने एक बार प्लेइंग इलेवन में शामिल नहीं थे। पहली मैच में उन्होंने 21 पॉइंट दिए थे और अभी ला, लास्ट जो मैच खेला उसमें 12 पॉइंट दिए। तो ये अच्छे प्लेयर है दोस्तों, हालांकि पॉइंट में थोड़ा दिक्कत है उनके, लेकिन ज़रूर आप इनको ले सकते हैं, इन पर भरोसा कर सकते हैं। प्लेयर काफ़ी अच्छे हैं तो ज़रूर आप इनके साथ जा सकते हैं, इन पर भरोसा कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, गेंदबाजी की अगर बात करें तो गेंदबाजी में आप देख सकते हैं ए खान को मैंने ले लिया है, उसके बाद एम जबार जरबानी को फिर से लिया है। यहाँ पे ए अकमल को इस टीम में शामिल किया है, पिछले टीम में हम इनको नहीं शामिल कर पाए थे। ये भी अच्छे खासी गेंदबाजी कर सकते हैं, तो ज़रूर आप इन पर भी भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। काफ़ी अच्छी टीम बन चुकी है। कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन हम कैसे बना सकते हैं। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे मैंने कैप्टन बनाया एस अजीज को, अच्छे खासी अच्छे खासे प्लेयर है दोस्तों, तो ज़रूर आप इन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। और वाइस कैप्टन जैसे कि आप देख पा रहे हैं अजीज के साथ मैंने ए खान को लगाया, अच्छे खासी गेंदबाजी कर रहे हैं और ज़रूर आप इन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। तो कुल मिला के काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है। एक बार टीम प्रीव्यू ज़रूर कराऊंगा दोस्तों। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं मेरे पास क्या कीपिंग में मैंने चेंज कर लिया है, ए हफीज़ को शामिल किया है। पिछले टीम में हमारे पास ये नहीं थे, दूसरे कीपर थे। उसके बाद यहाँ पे गेंद बल्लेबाजी में भी मैंने तीन बल्लेबाज में से एक चेंज कर लिया है। यहाँ पे ए फैज़ को लिया है, एन ज़मीन को लिया है और जेड जुकीफिल को इस टीम में वापस शामिल कर लिया है। इसके बाद अगर बात करते हैं चार ऑलराउंडर मेरे पास फिर से है, लेकिन यहाँ पे एक मैंने चेंज कर लिया है। हाँ तो काफ़ी अच्छे हैं दोस्तों, थोड़ा अब तक पॉइंट में उन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस नहीं किया है ज़रूर, लेकिन हो सकता है आज अगर अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो हमें काफ़ी फ़ायदा हो सकता है, या फिर हम ग्रैंड लीग जीत सकते हैं इनकी वजह से, या ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है। तो हमने पिछले जो प्लेयर तीनों के ऑलराउंडर लिए थे वो कुछ इस तरह से एन रहमान, एफ शाम और एस अजीज, इन दोनों को वापस लिया है। लेकिन चौथे जो हमने चेंज किया है एम सियादत को इस टीम में शामिल किया है, पिछले टीम में हम इनको नहीं ले पाए थे। तो दोस्तों अगर बात करते गेंदबाजी की तो मैंने यहाँ पे एम जरबानी को लिया, यहाँ पर ए खान को वापस लिया, दोनों के दोनों है, लेकिन इसके अलावा मैंने ए अकमल को इस टीम में शामिल कर लिया। ये भी पिछले टीम में हम नहीं ले पाए थे, तो ये भी अच्छी खासी गेंदबाजी कर सकते हैं, इन पर भी भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। तो ज़रूर आप इस तरह से कर सकते हैं, इन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। तो कुल मिला के ये टीम भी काफ़ी बढ़िया बन चुकी है दोस्तों। कैप्टन और वाइस कैप्टन की अगर बात करें तो मैंने यहाँ पे कैप्टन एक ऑलराउंडर को बनाया और वाइस कैप्टन एक गेंदबाज को बनाया। जैसे कि आप देख पा रहे हैं मैंने एस अजीत को कैप्टन बनाया, काफ़ी अच्छे प्लेयर है और अच्छे खासे खेल सकते हैं और डबल पॉइंट देंगे दोस्तों, बैटिंग और बॉलिंग दोनों में पॉइंट देंगे, इसलिए मैंने इनको कैप्टन बनाया। तो वही ए खान को मैंने वाइस कैप्टन बनाया दोस्तों। इन्होंने पहली मैच में इक्यानवे पॉइंट दिए थे, उसके बाद तीन मैचेस में इनके जीरो क्यों बता रहे मुझे पता नहीं, शायद मैचेस इनके ड्रॉ ड्रॉ हो गए थे बारिश की वजह से या किसी और कारण से, और उसके बाद इस पिछले मैच में उन्होंने 119 पॉइंट दिए थे। तो कुल मिला के ये ए खान जो है कैप्टन भी आप बना सकते हैं, ज़रूर आप इन पर भरोसा कर सकते हैं, कैप्टन आप इनको बना सकते हैं और एस को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं।
और मैं अभी डबल पॉइंट मिलने के हिसाब से एस अजीज़ को कैप्टन बनाया और ए खान को वाइस कैप्टन बनाया। और आप अगर इसी तरह से रहने देता, रहने देना चाहते तो रहने दीजिए, वरना आप उल्टा भी कर सकते हैं, खान को कैप्टन बना सकते हैं और एस अजीज़ को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं। तो कुल मिला के ये भी टीम काफ़ी बढ़िया बन चुकी है दोस्तों, ज़रूर कहूँगा इस टीम को भी ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग के लिए यूज़ कीजिएगा दोस्तों, दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं। ऐसा नहीं कहूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिए, ये टीम दोनों के लिए बैलेंस टीम है दोस्तों, ज़रूर ग्रैंड लीग में भी आप यूज़ कर सकते हैं, स्मॉल लीग में ज़रूर यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं, काफ़ी अच्छी टीम है दोस्तों। इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेंगे और सेव कर लेंगे और तीसरी और आखिरी टीम में आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। पता नहीं दोस्तों ड्रीम इलेवन में कल से क्या प्रॉब्लम हुआ है, काफ़ी प्रॉब्लम दे रहा है। तो आ, अभी भी दिया था लेकिन अभी इशू सॉल्व हुआ है शायद। के परेरा को इस टीम में लिया है दोस्तों, फिर से मैंने कीपिंग में चेंज कर लिया है, तीनों कीपर अलग अलग है दोस्तों तीनों टीमों में, और एक कीपर तो प्लेइंग इलेवन में शामिल ही नहीं हुए थे, तो उनको लेने का कोई ना, उनका लेने को कोई चांस ही नहीं है दोस्तों। उसके बाद के परेरा के बाद तीन ही बैट्समैन है मेरे पास, फिर से यहाँ पे ए, ए अजीज़ हफीज़ को, माफ़ कीजिएगा, ए फैज़ को लिया है। उसके बाद जेड झुल के झुलकी फेल को लिया है और तीसरे जो है यहाँ पे एस सतीश को लिया है। ये भी अच्छी खासी बैटिंग कर सकते हैं और ज़रूर आप इन पर भी भरोसा कर सकते हैं। एक टीम में कम से कम आप इनको ज़रूर ले सकते हैं, इन पर भरोसा कर सकते हैं। चलिए दोस्तों ऑलराउंडर की बात करें तो फिर से चार ऑलराउंडर है और यहाँ पे भी मैंने फिर से चेंज कर लिया, एस अजीज़ को लिया, एन रहमान को लिया, एन नूर हकीम को लिया और यहाँ पे देख सकते हैं एन नूर हकीम के बाद एस फेत्री को इस टीम में शामिल किया है। ये भी पिछले टीम में, हमारे पिछले दोनों टीम में शामिल नहीं थे, लेकिन ये भी अच्छे खासे प्लेयर है दोस्तों, तो ज़रूर आप इनको भी, इन पर भी दाव लगा सकते हैं, भरोसा कर सकते हैं। काफ़ी बढ़िया टीम बन चुक बन रही है दोस्तों। गेंदबाजी पर चल रहा है तो गेंदबाजी में जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ए रहमान को लिया है, ए खान को लिया है और एम जरबानी को इस टीम में शामिल कर लिया। तो ये तीनों की तीनों पहली बार हमने लिए थे उसी तरह से लिया है दोस्तों, क्योंकि कोई ऑप्शन है ही नहीं हमारे पास। जैसे कि आप देख पा रहे अकमल को भी हम एक टीम में यूज कर चुके हैं। अगर आप चाहें तो यहाँ पे फेत्री को अगर ऑलराउंडर में छोड़ देते हैं तो यहाँ पे आप चार गेंदबाज कर सकते हैं दोस्तों। अकमल को फिर से इस टीम में शामिल कर सकते हैं, तो चार गेंदबाजों के साथ आप जा सकते हैं। ऑलराउंडर आपके पास तीन ही रहेंगे, तो आप इस तरह से भी ज़रूर कर सकते हैं दोस्तों। ये भी अच्छी खासी टीम बनी है दोस्तों, तो ज़रूर मैं अभी इसी तरह से रहने देता हूँ, यही चेंजेस करके आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन हम कैसे बना सकते हैं। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे मैंने कैप्टन और वाइस कैप्टन भी काफ़ी बढ़िया सिलेक्ट कर लिए। पिछले टीम में मैंने खान को वाइस कैप्टन बनाया था, लेकिन मैं इस टीम में उनको कैप्टन बनाने जा रहा हूँ, क्योंकि मुझे लगता है ये काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस कर रहे हैं। तो अगर ये अच्छा परफॉर्मेंस फिर से करते तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो, इसीलिए मैंने इनको यहाँ पे कैप्टन बनाया और एल नूर हकीम को वाइस कैप्टन बनाया। दोनों के दोनों अच्छे खासे प्लेयर है दोस्तों, ज़रूर आप इन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। टीम प्रीव्यू ज़रूर करा देता हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे हैं कीपिंग में मेरे पास फिर से चेंजेस है दोस्तों। के परेरा को लिया है मैंने, बाकी किसी और कीपर को नहीं लिया है। तीनों टीमों में मैंने अलग अलग कीपर को लिया है, क्योंकि तीनों कीपर अच्छे अच्छे बैटिंग कर सकते हैं और अच्छी विकेट कीपिंग भी कर सकते हैं, तो ज़रूर आप इन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। उसके बाद गेंद बल्लेबाजी की बात करें तो ए फैज को लिया है, जेड जुल्की फेल को लिया है, एस सतीश को लिया है। सतीश को हमने पिछले दोनों टीमों में नहीं लिया था, लेकिन इस टीम में ज़रूर हम इनको लेने वाले। उसके बाद एन रहमान, एल नूर हकीम और एस अजीज, इन तीनों को ही मैंने लिया है ऑलराउंडर में, बाकी किसी और ऑलराउंडर को मैंने नहीं लिया है क्योंकि मैंने आपको अलग कॉम्बिनेशन बताया है दोस्तों। शुरुआत में मैंने ज़रूर चार ऑलराउंडर लिए थे, लेकिन मुझे लगता है यहाँ पे चार गेंदबाज ज़्यादा बेटर रहेंगे। जेड एम जरबानी को लिया है, ए अकमल को लिया है, ए रहमान को लिया है और ए खान को लिया है। तो इस तरह से चारों के चारों अच्छे खासे गेंदबाज है, चारों पर आप ज़रूर दाव लगा सकते हैं, भरोसा कर सकते हैं। और ये टीम मुझे लगता है कि ज़्यादा बेटर है। फर्स्ट टीम अच्छी खासी थी और ये टीम भी काफ़ी बेटर लग रही है और अच्छी खासी लग रही है, तो ज़रूर आप इस तरह से भी कर सकते हैं। और इस टीम को भी काफ़ी बढ़िया बन चुके हैं, तो ज़रूर मैं कहूँगा इस टीम को भी ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए भी ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। लेकिन फिर से कहूँगा ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि ग्रैंड लीग में आप जब तक मल्टीपल्स टीम नहीं लगाते, जैसे दस या पंद्रह टीमें नहीं लगाते, तो आपका जीतने, आप दस पंद्रह टीमें लगाएंगे तो आपके जीतने के काफ़ी चांसेस बढ़ जाते हैं दोस्तों। आपकी एक भी टीम पंद्रह में से ग्रैंड लीग जीत सकती है कम से कम एक टीम, और दो तीन टीमें भी अगर आपको अच्छे खासे अर्निंग करा के दे दे तो आपके पैसे वसूल हो जाते हैं, आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है। तो इसीलिए मैं बार-बार बताता रहता हूँ कि ग्रैंड लीग में मल्टीपल्स टीम लगाइए तो ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो इस तरह से इसी वजह से मैं आपको बताता रहता हूँ कि ग्रैंड लीग में ज़्यादा टीमें लगाइए। तो ए खान को कैप्टन बनाया और एन एल नूर हकीम को मैंने वाइस कैप्टन बनाया। पिछली टीम में हमने खा इस खान को, ए खान को वाइस कैप्टन बनाया था और मैंने कहा था कि किसी और टीम में आप इनको ज़रूर कैप्टन बनाइएगा, लेकिन मैंने आप भी आपको बना के दिखा दे रहा हूँ, इनको कैप्टन बना रहे और एल नूर हकीम को वाइस कैप्टन बनाया। काफ़ी अच्छे प्लेयर है दोस्तों, दोनों के दोनों अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं। एल एल नूर हकीम को तो ऑलराउंडर है दोस्तों, तो डबल पॉइंट दे सकते हैं बैटिंग और बॉलिंग दोनों में। और एक खान एक गेंदबाजी में दो तीन विकेट भी मिल जाती है तो हमें काफ़ी फ़ायदा हो सकता है, हमें हम ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या फिर ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग तो ज़रूर हो सकती है। इसीलिए मैंने इस तरह से किया है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों इस टीम को भी क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं। और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों, इन तीनों टीमों में आपको कुछ भी चेंजेस करने हैं या फिर आप कैप्टन और वाइस कैप्टन भी अगर चेंज करना चाहते हैं तो ज़रूर कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा दोस्तों, थोड़ा रिस्की है क्योंकि काफ़ी अच्छी टीमें बनी है। अगर आपको चेंजेस करने ही तो आखिर में कीजिएगा, क्योंकि प्लेइंग इलेवन जब अनाउंस हो जाती है तब मैं टेलीग्राम पे डालता हूँ आपको किसको किसको नहीं लिया गया और आपको उनकी जगह पे किसको लेना चाहिए। तो I hope आप दोस्तों आपको मेरी तीनों टीमें और मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो इसे लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए, और चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें। तो ठीक है दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।